Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आपके साथ सेल्फ french Braid की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। जी हाँ, ये ये Hairstyle मैंने खुद बनाया है, तो आज मैं आपके साथ इसी Hairstyle की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप आपको वीडियो अच्छी लगे। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइस, सबसे पहले तो आप देख सकते हैं कि मैं अपने बालों पर कॉम्बिंग करूँगी अच्छी तरह से। मेरे बालों में बिल्कुल भी ऑयल नहीं लगा हुआ है। मैंने जस्ट हेयर वॉश किया, उसके बाद मैंने अपने बालों में सीरम लगाया हुआ है। बिल्कुल टेंगल फ्री मेरे बाल हैं। तो सबसे पहले आप अच्छी तरह से कॉम्बिंग कर लीजिए। तो इस Hairstyle को करना काफ़ी ज़्यादा इजी है। आप किसी भी पार्टी फंक्शन में या फिर कोई भी छोटा मोटा फंक्शन है, वहाँ पर आप इस Hairstyle को कैरी कर सकते हैं। काफ़ी इजी Hairstyle है, आप खुद अपने बालों पर इस Hairstyle को बना सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैंने साइड से बाल लिए हैं, मैंने सेंटर पार्टीशन नहीं किया है, मैंने एक तरफ बाल ज़्यादा लिए हैं। तो देखिए, कुछ इस तरह से मैं इस french Braid को बनाऊंगी। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है, बहुत आसान है और ये इतना सुंदर Hairstyle लगता है, इतना स्टाइलिश लगता है। आप इसे कॉलेज करके जा सकते हैं, आप इसे ऑफिस करके जा सकते हैं, किसी पार्टी फंक्शन में आप इसे करके जा सकते हैं। इसके अलावा घर पर भी अगर आपको, जैसे मैंने ये फ़्रॉक सूट वेयर किया है, सिंपल मैंने कॉटन की फ़्रॉक वेयर की है, तो इसके साथ भी ये वाला Hairstyle इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा था, इतना प्रिटी लग रहा था। तो देखिए, इस तरह से बस आपको साइड से आ, हर जो सेक्शन है ना, मतलब सेक्शन वाइज सेक्शन आपको बाल लेते जाना है, तो आपकी ब्रेड की लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी। आप चाहे तो सेंटर पार्टीशन करके दोनों तरफ भी ये वाली ब्रेड बना सकते हैं और पीछे से आप बाल खुले भी छोड़ लीजिए। अगर आपको घर पर रहना है तो आप पॉनीटेल कर सकते हैं या फिर साइड ब्रेड बनाकर रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सुंदर इस Hairstyle की लुक आती है। मेरा all time favourite hair style है। अगर मुझे कहीं पर जाना हो तो मुझे कुछ नहीं समझ लगता है कि हाय मैं कौन सा Hairstyle करूँ ये वाली ड्रेस के साथ, तो मैं सिंपल यही वाला Hairstyle कर लेती हूँ। आप इसमें किसी भी तरह की हेयर एसेसरी का यूज़ कर सकते हैं। हेयर एसेसरी के यूज़ से ना ये वाला Hairstyle और ज़्यादा प्रिटी लगता है। तो देखिए, इस तरह से ना आपको ब्रेड बना लेनी है। आप देख सकते हैं कि कितने आसान तरीके से सिर्फ और सिर्फ एक मिनट में मैंने ये वाला Hairstyle कर लिया है और लुक इतनी ज़्यादा अच्छी आती है। तो जो साइड के दूसरी तरफ के बाल है ना, उस पर आप रोलिंग भी कर सकते हैं। अच्छी तरह से कॉम्बिंग कर लीजिए। हेयर हेयर एसेसरी का आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, जो इस तरफ के बाल है ना, वहाँ पर मैं रोलिंग करूँगी। आप चाहे तो यहाँ पर भी ब्रेड बना सकते हैं, बट मुझे ना मुझे ऐसा लगा कि इस तरफ मैं रोलिंग करती हूँ तो Hairstyle ज़्यादा अच्छा लगेगा, लुक ज़्यादा अच्छी आएगी। तो देखिए, बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं रोलिंग कर रही हूँ। बालों को बिल्कुल छोटे से थोड़े से मैंने बाल लिए हैं और उस इस तरह से उन्हें फोल्ड कर लिया है। और यहाँ पर एक टिक टैक पिन की हेल्प से मैं इसे अच्छी तरह से सिक्योर कर दूँगी।
आप चाहे तो इस साइड तीन इस तरह से फोल्ड भी बना सकते हैं, या फिर मैंने यहाँ पर सिर्फ दो दो बारी ऐसे बाल फोल्ड ही हैं और मैंने सारे बालों को ऐसे खुला छोड़ दिया और इतना प्यारा ये वाला हेयर स्टाइल लग रहा था। अगर आपको कहीं पर भी जाना है ना, सिर्फ दो मिनट में आप ये वाला हेयर स्टाइल बना सकते हैं और लुक इसकी ऐसी आएगी कि जैसे आपने पार्लर से अपना हेयर हेयर स्टाइल करवाया है। तो देखिए टिक टैक पिन से मैंने इसे अच्छी तरह से सिक्योर कर दिया है। इसके बाद आप अच्छी तरह से कॉम्बिंग कर लीजिए। और जो हमने इस तरह french Braid बनाई है, इसे भी मैं टिक टैक पिन की हेल्प से अच्छी तरह से सिक्योर कर लूँगी। एक पिन मैं लेफ़्ट साइड से और एक राइट साइड से लगाऊँगी। ऐसे ना जो ब्रेड है वो बिल्कुल सिक्योर रहेगी, बिल्कुल भी आपकी ब्रेड निकलेगी नहीं। बालों पर अच्छी तरह से कॉम्बिंग कर लीजिए। आप आगे से फ्लिक्स निकाल सकते हैं। फ्लिक्स निकालने से हेयर स्टाइल की लुक और भी अच्छी आएगी। आप चाहे तो यहाँ पर किसी भी डिज़ाइनर हेयर पिन का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए गाइज़, इस हेयर स्टाइल की फाइनल फाइनल लुक कितनी ज़्यादा अच्छी आई है, कितना प्रीटी ये वाला हेयर स्टाइल लग रहा है। आप चाहे तो इस पे हेयर एसेसरी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर पॉनीटेल कर लीजिए या ब्रेड बना लीजिए। तो गाइज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वाला हेयर स्टाइल कैसा लगा। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। तो चलिए Friends, अब मैं आपको मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.